नमस्कार, जय हिंद, राम राम सभी बच्चों को। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, बेहतर होंगे। मैं Sandeep Siwach स्वागत करता हूं आप सभी बच्चों का आपके अपने YouTube channel GK by Sandeep Siwach पर। जो भी बच्चा चैनल के ऊपर पहली बार विजिट करे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करे, क्योंकि मेरे द्वारा जो भी जानकारी या जो भी क्लास ली जाती है उसका नोटिफिकेशन आप सभी बच्चों तक सबसे पहले पहुंच पाए। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हरियाणा ग्रुप डी का फाइनल रिजल्ट आ चुका है और मेरे बच्चों जो कट ऑफ गई है वो अपेक्षा से ऊपर बहुत ऊंची गई है और सारे के सारे आ, पेपरों के रिकॉर्ड मेरे बच्चों इस कट ऑफ ने तोड़ने का काम किया है। आज तक जहां पर जिस भर्ती में इतने ज़्यादा पद हों वहां पर हरियाणा में आ, कभी इतनी ऊंची कट ऑफ नहीं गई थी। और कट ऑफ जाने के पीछे कारण ये है कि जो ग्रुप सी की भर्ती मेरे बच्चों प्रोसेस है वो सरकार ने एक तरीके से ठंडे बस्ते में डाल रखी है। हाई कोर्ट के अंदर केस गया हुआ है और उन केसों को लेकर भी सरकार इतनी ज़्यादा गंभीर नजर नहीं आ रही, जिसके चलते लोकसभा चुनाव में फायदा लेने हेतु मेरे बच्चों उन्होंने ग्रुप डी के जो ये पद हैं ये लोकसभा चुनाव से पहले भरने का काम किया है। और कट ऑफ बहुत ऊंची गई है क्योंकि कंपटीशन जो था मेरे बच्चों वो ग्रुप सी में भी तगड़ा था और ग्रुप डी के अंदर भी तगड़ा था। और वो इसलिए था क्योंकि जो ग्रुप सी वाले बच्चे हैं वो ग्रुप डी का भी पेपर दे के आए थे, तो बच्चा कॉमन है। और अब पहले ग्रुप डी की ज्वाइनिंग होगी तो बच्चा सीधी सी बात है कि ग्रुप डी को ही ज्वाइन करेगा, लेकिन जब ग्रुप डी को ज्वाइन करने के बाद ग्रुप सी का रिजल्ट आगे आएगा तो वो बच्चा ग्रुप डी को छोड़ के ग्रुप सी को ही ज्वाइन करना सही समझेगा और उसको ग्रुप सी की पोस्ट ही ज्वाइन करनी चाहिए। अब मेरे बच्चों देखिएगा, जो आपके तेरह हजार छह सौ सत्तावन पद थे उन तेरह हजार छह सौ सत्तावन पदों में से दस हजार नौ सौ सतानवे मेरे बच्चों पदों का रिजल्ट जारी हो चुका है। तो आपके दिमाग में आएगा कि क्या सारे के सारे दस हजार नौ सौ सतानवे के नौ सौ सतानवे पदों के ऊपर बच्चे ज्वाइन कर लेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि कुछ बच्चे दिल्ली पुलिस के अंदर भी सिलेक्ट हो रखे हैं और वो पुलिस को ही प्रेफरेंस देंगे, ना कि ग्रुप डी को प्रेफरेंस देंगे। साथ ही साथ मैं बात करूं तो मेरे बच्चों जो अभी दस हजार ग्रुप सी के पदों का रिजल्ट आया था, जिसमें एएलएम के पद थे, जिसके अंदर मेरे बच्चों शिफ्ट अटेंडेंट के पद थे, फायर ऑपरेटर के पद थे, स्टाफ नर्स के पद थे, तो उसमें फायर ऑपरेटर को छोड़ के बाकी जो ज्वाइनिंग है वो लगभग बच्चे ले चुके हैं, तो वो बच्चे ग्रुप डी के अंदर अब नहीं जाएंगे। तो सीधी सी बात है कि ये जो दस हजार नौ सौ सतानवे बच्चे सेलेक्ट हुए हैं इनमें से कुछ बच्चे ग्रुप सी की पोस्ट के ऊपर ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं, तो इनमें से जो पद हैं वो खाली रहेंगे। अब दिमाग में यह भी आता है कि जो शेष बचे हुए पद हैं सर, जो लिस्ट तेरह हजार छह सौ सत्तावन पदों की जारी नहीं की गई है, वो इसलिए नहीं की गई है क्योंकि हाई कोर्ट के अंदर जो पांच नंबर का सोशियो इकोनॉमिक का मामला था ना बच्चों, वो अभी क्लियर नहीं हुआ है, वो इसलिए रिजर्व रखे गए हैं और वो क्लियर होगा मामला, उसके बाद बाकी बच्चों बाकी बचे हुए पदों को लेकर भी लिस्ट जारी की जाएगी।
अब दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर ये सेकंड लिस्ट जो बोल रही है HSSC ये कब जारी करेगी? जैसे जैसे ग्रुप सी के पदों पर बच्चे जाते जाएंगे तो इसका मतलब ग्रुप डी के पद क्या खाली रह जाएंगे सर? मेरे बच्चों कितने और बच्चों को मौका मिल सकता है यदि ग्रुप सी के पदों पर बच्चे ज्वाइन करते जाएं तो कितने और बच्चों को ग्रुप डी के अंदर उन बच्चों की जगह मौका HSSC दे सकती है? तो इस वीडियो में इन्हीं बातों पर चर्चा करेंगे। देखिएगा, आपकी भर्ती के अंदर ग्रुप डी में जो पद थे वो तेरह हजार छह सौ सत्तावन पद थे, जिसमें बच्चों दस हजार छह सौ सतानवे पदों पर रिजल्ट जारी किया जा चुका है और छब्बीस सौ साठ पोस्ट का बच्चों रिजल्ट जो है ना वो रोक लिया गया है। क्या ये सिर्फ छब्बीस सौ साठ को लेकर सेकंड लिस्ट आएगी? नहीं मेरे बच्चों, दस हजार नौ सौ सतानवे के नौ सौ सतानवे बच्चे ज्वाइन यहाँ नहीं करेंगे, क्योंकि दिल्ली पुलिस का मैंने जिक्र किया है, मेरे गांव के ही बच्चे हैं, मेरे से पढ़े हुए बच्चे ही हैं जो ग्रुप डी में भी सिलेक्ट हुए हैं और इससे पहले दिल्ली पुलिस को वो ज्वाइन कर चुके हैं। तो इसका मतलब बच्चा दिल्ली पुलिस वाला भी ग्रुप डी में था, ठीक है। तो वो बच्चे अब यहाँ नहीं आएंगे। जो मेरे बच्चों अभी स्टाफ नर्स लगे हैं लड़कियां, या जो शिफ्ट अटेंडेंट एएलएम लड़के लगे हैं, वो भी ग्रुप डी के अंदर अच्छा स्कोर करके फाइनल रिजल्ट में आए हैं। और सबसे मेन खामी ये रही है HSSC की कि एक ऑप्शन यस और नो का डालना चाहिए था कि जो बच्चे ग्रुप सी की ज्वाइनिंग कर चुके हैं वो कम से कम नो लिख देते, नो फिल कर देते, तो उन बच्चों का रिजल्ट इसके अंदर जारी ना होता और कुछ और बच्चों को क्या मिल जाता, मौका मिल जाता। लेकिन मौका देगी HSSC, लेकिन मेरे बच्चों समय लेके देगी, तो आपका अब ज्वाइनिंग में समय लग सकता है। जो बच्चे पॉइंट से या एक नंबर से रहे हुए हैं ना, उनको बिल्कुल भी दुखी होने की जरूरत नहीं है। हालांकि आज का सिचुएशन ऐसी है कि हम HSSC की किसी बात पे भरोसा नहीं कर सकते, लेकिन एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि पुलिस के अंदर देखिएगा बच्चों, दो साल के बाद दो लिस्ट जारी की गई, बहुत सारे बच्चों को मौका मिला, तो ऐसे ही ग्रुप डी का कोई भी पद खाली नहीं छोड़ा जाएगा। ग्रुप डी से यदि ग्रुप सी में कोई बच्चा जाता है तो वो पद यदि खाली रह जाएगा तो मेरे बच्चों दोबारा लिस्ट जारी करने का काम HSSC करेगी। ऐसा भोपाल सिंह खदरी चेयरमैन ने कल साफ साफ बोला है एक न्यूज चैनल के ऊपर कि हम तेरह हजार छह सौ सत्तावन के छह सौ सत्तावन पद भरने का काम करेंगे और कोई भी बच्चा जो ग्रुप डी से ग्रुप सी में जाना चाहे उसको आ, बिल्कुल आ, क्या है मेरे बच्चों, आज़ादी है, वो जा सकता है और वो जो पद खाली होगा ना उसको हम भरने का काम करेंगे। और उन पदों को भरने के लिए हमें चाहे दो लिस्ट लगानी चाहे तीन लिस्ट लगानी पड़े, ठीक है। तो मेरे बच्चों अभी आप लोग हिम्मत मत छोड़िएगा, आप लोग अपने हौसले मत तोड़िएगा कि हम बिल्कुल बाहर हो चुके हैं, ठीक है। अभी बाहर नहीं हुए हो, सेकंड लिस्ट आनी है। सेकंड के बाद बच्चों तीसरी, चौथी, पांचवी लिस्ट भी आपको विधानसभा चुनाव तक देखिएगा, विधानसभा चुनाव तक आपको इंतजार जरूर करना पड़ेगा, लेकिन आप ग्रुप डी के अंदर सेलेक्ट हो जाओगे। और जो कट ऑफ इतनी ऊंची गई है वो उससे ऊंची जाने के पीछे कारण यही है, ये कट ऑफ इतनी ऊंची नहीं जानी चाहिए थी, ये कट ऑफ नीचे आएगी। जैसे हमने पुलिस वाली भर्ती के अंदर भी देखा कि दो बच्चों दोबारा से कट ऑफ नीचे करके रिजल्ट जारी किए गए ना, तो इस कट ऑफ को भी नीचे करके रिजल्ट जो है दोबारा जारी किया जाएगा, मतलब और लिस्ट आपकी जारी की जाएंगी, ठीक है। तो ग्रुप डी के सारे के सारे पद भरे जाएंगे, चाहे ये बच्चे ग्रुप डी को छोड़ के ग्रुप सी में जाते रहें तो कोई भी पद खाली नहीं रहेगा। विधानसभा चुनाव से पहले आपके ये सारे के सारे पद भरे जाएंगे। दूसरी लिस्ट आने का आपको हाईकोर्ट के सोशियो इकोनॉमिक का जो फैसला आना है उस तक का इंतजार आपको करना पड़ेगा। और ये सिर्फ 2660 का नहीं बल्कि बच्चों यहाँ पर जो बच्चे ज्वाइन नहीं करेंगे ना, जो बच्चे यहाँ ज्वाइन नहीं करेंगे, मान के चलिएगा यहाँ से 2000 बच्चे ज्वाइन नहीं करते हैं तो सेकंड लिस्ट 2660 की नहीं बल्कि मेरे बच्चों 4660 की आएगी। कितने की आएगी? 4660 की लिस्ट आएगी, ठीक है। उसके बाद ग्रुप सी की या हम बात करें टीजीटी की भर्ती हो जाती है चौहत्तर सौ इकहत्तर पदों पे, तो यहाँ बच्चा ग्रुप डी के अंदर भी गया हुआ है, वो टीजीटी में भी लगेगा, तो वो जो पद खाली होगा उसके लिए फिर लिस्ट आएगी। बच्चों ALM fire operator staff nurse, यहाँ से भी पद खाली होंगे ग्रुप डी में। ग्रुप सी के जो बीस हजार पद भरे जाने हैं, जिसमें सबसे ज्यादा बच्चा ग्रुप छप्पन सत्तावन में है। बच्चों ग्रुप छप्पन सत्तावन का बच्चा जो है ना वो ग्रुप डी के पेपर में भी कॉमन है, और मान के चलिएगा बच्चों तीन हजार बच्चा भी कॉमन है ना, और तीन हजार बच्चा यदि ग्रुप डी में सेलेक्ट हुआ है तो वो तीन हजार बच्चा बच्चों ग्रुप डी को छोड़ के ग्रुप सी को ही ज्वाइन करेगा, तो वहां पर तीन हजार पद, एक आइडिया मैं बता रहा हूं, तो वो भी खाली होंगे, तो वो तीन हजार पद बहुत ज्यादा हो जाते हैं मेरे बच्चों, सभी कैटेगरियों के मिला के मैं बात करूं तो, ठीक है। तो ये जो बीस हजार पद हैं जिसमें टेक्निकल भी आ जाते हैं सारे के सारे, ग्रुप छप्पन सत्तावन टेक्निकल मैंने सारे बताए हैं, तीन हजार पद यदि बच्चों ग्रुप डी में खाली हो जाते हैं ना तो उसके लिए भी आपकी एक लिस्ट आएगी। दिल्ली पुलिस के लिए, दिल्ली पुलिस में भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो काफी बच्चों को और मौका मिलेगा, काफी बच्चों को और मौका मिलेगा। लगभग मैं आइडिया आपको बताऊं तो मेरे बच्चों चार से पांच हजार बच्चों को मौका मिल सकता है, चार से पांच हजार बच्चों को और मौका मिल सकता है, ठीक है। क्यों मिल सकता है? क्योंकि सारे के सारे तेरह हजार नौ सौ सत्तावन के नौ सौ सत्तावन सिर्फ ग्रुप डी ग्रुप डी वाले नहीं है, ग्रुप सी वाला बच्चा भी कॉमन है, और चार से पांच हजार बच्चों को इंतजार करना पड़ेगा विधानसभा तक। विधानसभा तक आपको क्या करना पड़ेगा? इंतजार करना पड़ेगा। तो विधानसभा तक आपको इंतजार करना पड़ेगा, और विधानसभा का जो चुनाव होगा वो अक्टूबर में। तो बच्चों ये इंतजार के अलावा हम कुछ कर भी नहीं सकते हैं, लेकिन जो पॉइंट से या एक नंबर से या दो नंबर से रहा है वो अपनी आस बिल्कुल मत छोड़िएगा, ग्रुप डी में आप लोग सेलेक्ट हो जाएंगे। तो यही न्यूज़ देने के लिए मैं आया था, क्योंकि काफ़ी बच्चे मेरे से पूछ रहे थे कि सर कितने पद खाली रहेंगे, ठीक है, कब ये दूसरी लिस्ट आएगी। दूसरी लिस्ट आएगी हाई कोर्ट का जो फैसला आ, होगा उसके बाद, और उसके बाद सिर्फ सेकंड नहीं तीसरी चौथी पांचवी लिस्ट भी आपको देखने को मिल सकती है। तो आप लोग हिम्मत मत हारिएगा, ये कट ऑफ ऊंची गई है, वो सरकार की गलत पॉलिसी जिसमें ग्रुप डी का पहले रिजल्ट जारी कर दिया और ग्रुप सी का पेपर ग्रुप डी से पहले हुआ था, उसका रिजल्ट आज तक जारी नहीं हुआ है। उसका जो मेंस के रिजल्ट हैं वो अभी तक पेंडिंग रख रखे हैं, ज्वाइनिंग नहीं हुई है। तो बच्चों इसी के चलते ग्रुप डी की जो कट ऑफ है ना वो ऊपर गई है। आप लोगों की मेहनत में कोई कमी नहीं थी, लेकिन आप शिकार हो गए हो बच्चों चुनाव के समय, क्योंकि लोकसभा चुनाव में फ़ायदा सरकार लेना चाहती है और उसी बात का आप शिकार हो गए हो। और जिसमें बहुत सारे एवरेज बच्चे जो मेहनत कर रहे थे कई दिनों से, बच्चों उनका सपना एक प्रकार से सरकार ने तोड़ने का काम किया। लेकिन जो पॉइंट से रहा है, एक नंबर से रहा है, दो नंबर से रहा है, अभी मेरे बच्चों आप जो है हिम्मत मत अपनी तोड़िएगा, हौसले मत अपने डाउन कीजिएगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको समय लगेगा, ठीक है। और ये जो बच्चे कॉमन हैं ये पद छोड़ेंगे, पद छोड़ेंगे तो लिस्ट आएगी। और ये खास तौर पे क्लियर कर दिया है चेयरमैन ने, हालांकि देखिएगा उनकी बातों पे आप कितना विश्वास करते हैं, जितना आप करते हैं उतना ही मैं करता हूं, लेकिन जितना बोल रहे हैं उन्हीं बातों पर हम रहें। तो मेरे बच्चों कॉमन बच्चे हैं तो पद खाली होंगे, पद खाली होंगे तो बोला है उन्होंने कि कोई भी पद खाली नहीं छोड़ा जाएगा। तेरह हजार छह सौ सत्तावन के छह सौ सत्तावन पद हम भरने का काम करेंगे, जिसके लिए हमें चाहे दो तीन चार पाँच लिस्ट ही क्यों ना जारी करनी पड़े। तो आप लोगों का दिन शुभ हो, आप इसी तरीके से मेरे बच्चों पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो, और तो हम कर भी क्या सकते हैं, ठीक है। और हौसले टूटे हैं तो मेहनत करेंगे तो ज़रूर मेरे बच्चों अपने हौसले जो हैं आगे आने वाली परीक्षा में जुड़ेंगे और सेलेक्ट हम होंगे। तो बहुत सारे बच्चे जो हैं वो उम्मीद खो भी चुके होंगे, लेकिन उम्मीद खोना भी बच्चों ऑप्शन नहीं है। पढ़ाई के अलावा हमारे पास कोई और ऑप्शन ही नहीं है, तो हमें पढ़ते ही रहना पड़ेगा। आ, हरियाणा नहीं तो हम सेंटर की जॉब में सेलेक्ट हो जाएंगे, लेकिन यदि आप पढ़ाई का साथ लोगे तो मेरे बच्चों रोजगार आपको मिल ही मिल जाएगा। चलेगा, thank you, bye bye, love you आप सभी को।